आज की एक नई वीडियो में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे कैंडल स्टिक को सिखाऊंगा जो कि दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों मैं आपको वीडियो के लास्ट में कैंडल स्टिक का राज बताऊंगा, मतलब सीक्रेट कि क्या सच में कैंडल स्टिक काम करती है। मतलब कि बहुत लोग वीडियो बनाते हैं, बताते हैं कि ये कर लो ये कर लो, लेकिन क्या सच में कैंडल स्टिक से पैसे बनाए जा सकते हैं, मतलब कि ये सब झूठ तो नहीं है। आज की इस वीडियो में आपको लास्ट में एंड में बताऊंगा कि क्या सच में कैंडल स्टिक काम करती है, इसका राज क्या है। तो दोस्तों अगर आप लोग को कैंडल स्टिक को सीखना है तो इस वीडियो को देखो। इस कैंडल स्टिक के राज को जानने के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा, तभी दोस्तों आप समझ पाएंगे, ठीक है। जब तक आप वीडियो को एंड तक नहीं देखोगे तब तक दोस्तों आपको समझ में नहीं आएगा। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से ज़रूर देखो। फिर चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे जो ये कैंडल स्टिक आपको सामने दिख रही है दोस्तों, इस कैंडल स्टिक को आप कैसे यूज करेंगे। यहाँ पे दोस्तों हमने कल हैंगिंग मैन को नहीं बताया था, तो आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको हैंगिंग मैन पैटर्न के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये हैंगिंग मैन अगर आप सीख जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखो, मैं आपको जितनी भी कैंडल स्टिक बताता हूँ ना, अप्लाई करोगे तो आपको प्रॉफिट दोस्तों ज़रूर होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप इसको देखो, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों कैंडल स्टिक कितना परसेंट काम करती है, सच में क्या कैंडल स्टिक काम करती है, क्या बस ये एक मतलब झूठ है कि लोग आपको फंसाते हैं कि ऐसा नहीं वैसा कर लो, ऐसा नहीं वैसा कर लो। तो आज की इस वीडियो में आपको वीडियो के एंड में मैं आपको वो राज बताऊंगा, वो आपको मैं सीक्रेट बताऊंगा। तो आप सबसे पहले इस कैंडल स्टिक को समझ लो, सीख लो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं दोस्तों, इसका नाम है हैंगिंग मैन, इसे बोलते हैं हैंगिंग मैन Candlestick Pattern, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हैंगिंग मैन का काम क्या है, दोस्तों हैंगिंग मैन आपको कहाँ पे दिखेगा मैं आपको अभी चार्ट पे दिखाऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देख लो, जो दोस्तों इस हैंगिंग मैन की बॉडी है आपको यहाँ पे ये दिखाई दे रही है, ठीक है, इसकी ये बॉडी है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हैंगिंग मैन कैंडल स्टिक जो ओपन होती है, जब भी ये कैंडल स्टिक ओपन होगी तो यहाँ से ये ओपन होती है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो क्लोज होती है ये यहाँ पे है। और आपको यहाँ पे दोस्तों दो हैंगिंग मैन कैंडल स्टिक दिख रहा है, एक तो यहाँ पे ग्रीन है और एक यहाँ पे रेड है। तो दोस्तों यहाँ पे मतलब कि चार्ट पे ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे सिर्फ ग्रीन कैंडल बनेगी, मतलब कि जब ये हैंगिंग मैन कैंडल स्टिक बनता है तब दोस्तों यहाँ पे मतलब कि रेड भी बन सकता है और ग्रीन भी बन सकता है। तो दोस्तों जो ये हैंगिंग मैन आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है मतलब बेरिश, मतलब कि दोस्तों जब ये कैंडल स्टिक बनेगी चार्ट पे तो ये दोस्तों बेरिश मतलब कि मार्केट नीचे जाएगी। ऐसा नहीं है कि मतलब कि मार्केट नीचे जाएगी तो रेड ही बनेगी, ये ज़रूरी नहीं है। मार्केट में चाहे ग्रीन बने चाहे रेड बने, मतलब कि कैंडल स्टिक से मतलब है कि कौन सी कैंडल स्टिक बन रही है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको इतना समझ में आ गया दोस्तों। और यहाँ पे जैसा आप लोग जानते हो कि इसका मतलब ये बीक है, मतलब इसे शैडो बोलते हैं और इसे बॉडी बोलते हैं, ठीक है, आपको इतना पता है। तो यहाँ पे देर न करते हुए मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ, मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हैंगिंग मैन को, आपको दोस्तों हैंगिंग मैन यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखेगी, ठीक है। यहाँ पे देखो ये दोस्तों ये हैंगिंग मैन है। और दोस्तों यहाँ पे अगर आप एंट्री लेंगे तो आप कहाँ पे लेंगे एंट्री, आपको जब भी एंट्री लेना होगा, जब ये हैंगिंग मैन यहाँ पे बनेगी उसके बाद यहाँ पे आपको इस हैंगिंग मैन के जो ये बीक है उसके लो पे आपको दूसरी कैंडल पे एंट्री लेना है, ठीक है। उसके बाद आप अपना स्टॉप लॉस इस वाले इस हैंगिंग मैन के हाई पे आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। मतलब यहाँ पे दोस्तों मैंने आपके लिए पहले से ही लिख दिया है ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ थोड़ा सा है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो जैसा चार्ट है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आपको चार्ट में कुछ हैंगिंग मैन इस तरह से दिखेगा। जैसा कि यहाँ पे देखो मार्केट ऊपर जा रही होगी, मतलब कि मार्केट बुलिश रहेगी। उसके बाद जब उसे ये रजिस्टेंस मिलेगा तो ये कैंडल स्टिक रजिस्टेंस पे आपको दिखेगी। यहाँ पे जब ये अगर हैंगिंग मैन ये रजिस्टेंस पे बन जाता है तब दोस्तों अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेते हैं, यहाँ पे देखो ये मतलब कि दोस्तों आपको हैंगिंग मैन के लो के बाद जो कैंडल स्टिक बनेगी उस पर आपको लेना है ट्रेड, ठीक है। वहाँ पे अगर आप ट्रेड लेंगे तो आप अपना टारगेट यहाँ तक रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक आपको हो जाएगा टारगेट। दोस्तों देखो मैं आपको जो कैंडल स्टिक को अभी बताया ना हैंगिंग मैन के बारे में, दोस्तों ये बहुत सटीक काम करता है, बस आपको सही जगह पे इसे अप्लाई करना आना चाहिए। जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे बताया कि हैंगिंग मैन जो कैंडल स्टिक है दोस्तों ये मतलब आपको रजिस्टेंस पे दिखेगी, मतलब जहां पे मार्केट का टॉप रहेगा, टॉप पे, मतलब दोस्तों ये बॉटम पे नहीं बनता। बॉटम पे दोस्तों तो मतलब हैमर बनती है, मतलब ऐसे बहुत सारी कैंडल स्टिक हैं जो कि बॉटम पे बनती है, लेकिन दोस्तों ये टॉप पे बनेगा, ठीक है। आपको इतनी बात ध्यान रखनी है। अब हम चलते हैं दोस्तों अगली कैंडल स्टिक को सीखते हैं। उसके बाद मैं आपको इस कैंडल स्टिक का राज बताऊंगा, सीक्रेट बताऊंगा। तो सबसे पहले हम कैंडल स्टिक को सीख लेते हैं। यहाँ पे देखो जो दोस्तों दूसरी कैंडल स्टिक है उसका नाम है पियर्सिंग लाइन। अब यहाँ पे दोस्तों इस कैंडल स्टिक में कंडीशन क्या है सबसे पहले आप ही जान लो। दोस्तों आपको पियर्सिंग लाइन कैंडल स्टिक ऐसे दिखेगी, ठीक है। तो यहाँ पे इस कैंडल स्टिक में यहाँ पे देखो मैंने लिख के रखा है फर्स्ट कैंडल का बॉडी का 50% ऊपर क्लोज हुआ सेकंड कैंडल, मतलब कि दोस्तों जो ये ग्रीन कैंडल है दोस्तों इस रेड कैंडल के बॉडी के 50% ऊपर क्लोज होनी चाहिए, तभी हम इसे पियर्सिंग लाइन कैंडल स्टिक बोल सकते हैं, ठीक है। और हम बात करें दोस्तों कि ये कैंडल स्टिक ओपन कैसे होगी, यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने आपसे बताया था कि ग्रीन कैंडल नीचे से ओपन होती है और ऊपर जाके ये क्लोज होती है, ठीक है। सेम दोस्तों वैसे ही, ठीक। और जो रेड कैंडल होती है वो ऊपर से ओपन होती है और नीचे जाके क्लोज होती है। यहाँ पे आपको दोस्तों इतनी बात समझ में आ गई। अगर दोस्तों आपको ऐसे कैंडल स्टिक बनती हुई दिखती है तो आपको ट्रेड लेना है। और दोस्तों ये बुलिश कैंडल स्टिक है, बुलिश मतलब कि मार्केट ऊपर जाएगी जब भी ये कैंडल स्टिक बनेगी। मैं अभी आपको चार्ट पे दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम चलते हैं चार्ट पे। यहाँ पे देखो चार्ट आप इसका, तो यहाँ पे आपको ये पियर्सिंग लाइन कैंडलस्टिक यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखो जैसे मैंने आपसे कहा था कि जो ये ग्रीन कैंडल है इस रेड कैंडल फिफ्टी परसेंट के ऊपर थोड़ा सा क्लोज होनी चाहिए। दोस्तों सेम ये कैंडल स्टिक वैसे ही क्लोज हुई है। उसके बाद देखो मार्केट में कितना बूम आया है, मतलब मार्केट कितना ऊपर गई है ये कैंडल स्टिक बनने के बाद। और यहाँ पे दोस्तों ये जो पियर्सिंग लाइन कैंडल स्टिक है दोस्तों ये आपको बॉटम पे दिखेगी, मतलब जहाँ पे सपोर्ट रहेगा, मतलब नीचे। आपको इतनी बात ध्यान रखनी है कि आपको ये बॉटम पे दिखेगी, मतलब जहाँ पे सपोर्ट रहेगा। सपोर्ट पे अगर आपको ये कैंडल स्टिक बनती हुई दिखती है जहाँ पे मतलब कोई सपोर्ट हो, वहाँ से मार्केट ऊपर जाएगी। तो यहाँ पे एक कैंडल स्टिक और बची हुई है, मैं आपको उसको भी बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको कैंडल स्टिक का सीक्रेट बताऊँगा, मतलब जो आप चाहते हो। तो यहाँ पे देखो उसके बाद ये यहाँ पे दोस्तों इस कैंडल स्टिक का नाम है डार्क क्लाउड कवर, ठीक। दोस्तों आपने जो अभी फर्स्ट वाली कैंडल को सीखा दोस्तों, उसी तरह से दोस्तों ये भी कैंडल स्टिक है। अब दोस्तों यहाँ पे फर्क क्या है कि दोस्तों ये कैंडल स्टिक बेरिश है। अभी जो आपने दोस्तों पियर्सिंग लाइन को सीखा दोस्तों थी बुलिश, और दोस्तों ये है बेरिश। और इस कैंडल में भी वही कंडीशन है, जैसा कि यहाँ पे देखो दोस्तों जो ये ग्रीन कैंडल है, ठीक है, ये ग्रीन कैंडल हो गई और ये रेड कैंडल हो गई। तो दोस्तों ये रेड कैंडल इस वाले ग्रीन कैंडल के 50% पे जाके यहाँ पे क्लोज होनी चाहिए। तो दोस्तों उसके बाद मार्केट जाएगी नीचे। यहाँ पे मैं अभी आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि दोस्तों ये कैंडल स्टिक कैसे चार्ट पे बनेगी, कैसे आपको ट्रेड लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दोस्तों दिखाई देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को समझ में ज़्यादा आए। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं चार्ट पे आपको ये कैंडल स्टिक यहाँ पे दिखाई दे रही है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे मैंने एक यहाँ पे सर्कल खींच रखा है, यहाँ पे ये कैंडल स्टिक है डार्क क्लाउड कवर। मतलब कि दोस्तों जब ये कैंडल स्टिक बनेगी डार्क क्लाउड कवर तब मार्केट नीचे जाएगी, मतलब ये बेरिश कैंडल स्टिक है। कैंडल स्टिक दोस्तों आपको चार्ट के रजिस्टेंस पे जहाँ पे मार्केट का टॉप होगा वहाँ पे आपको दिखाई देगा, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि मार्केट के टॉप पे जहाँ पे रजिस्टेंस होगा उसके बाद मार्केट जाएगी नीचे। और दोस्तों सेम वैसे भी इसमें भी है, आप स्टॉप लॉस अगर अपना रखना चाहते हैं तो आप इस वाली रेड कैंडल के हाई पे आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हैं। उसके बाद अगर आप जब ट्रेड लेंगे तो आपको यहाँ पे दूसरी कैंडल पे ट्रेड लेना है। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे जो डार्क क्लाउड कवर कैंडल है उसके बाद जो सेकंड कैंडल बनेगी वहाँ पे आपको ट्रेड लेना है, ठीक है। अगर दोस्तों आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉफिट बनेगा ही बनेगा। तो यहाँ पे आप कैंडल स्टिक का काम खत्म हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैंडल स्टिक का राज क्या है, सीक्रेट क्या है, जो कि दोस्तों बहुत लोग आपसे झूठ भी बोलते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको यहाँ पे आज तीन कैंडल स्टिक के बारे में बताया, ठीक है। आपको दोस्तों इस कैंडल स्टिक को नोट कर लेना है। अगर आप इसे नोट कर लोगे, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, उसके बाद आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको उस सीक्रेट को बताता हूँ कि जो यहाँ पे आपको लोग गुमराह करते हैं।
तो यहाँ पे देखो मैं आपको दोस्तों यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देके समझाऊंगा। जैसा कि दोस्तों आप सबके घर में भी सब्जी बनती होगी, तो यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान ये देना है, जब भी आपके घर में सब्जी दोस्तों बनती है तो यहाँ पे आप देखते हैं कि उसमें मतलब नून, धनिया, मिर्चा, मतलब कि हर एक सामान पड़ता है, तभी आपकी सब्जी टेस्टी बनती है। दोस्तों सेम उसी तरह से दोस्तों इसमें भी है, मतलब share market में भी है कि यहाँ पे आपको दोस्तों सपोर्ट, रजिस्टेंस, Candlestick indicator, मतलब यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस, जब दोस्तों आप सारा चीज़ एक में मिला देंगे, मतलब कि यहाँ पे आपने जब एक में सब मिला दिया तब दोस्तों यहाँ पे सब्जी मतलब टेस्टी बनेगी। लेकिन दोस्तों अगर आपने सिर्फ यहाँ पे ये नमक डाल के बस आपने छोंक दिया, मतलब कि आपने नमक और पानी और सब्जी आपने छोंक दी, तो यहाँ पे आपकी सब्जी टेस्टी नहीं बनेगी। जब दोस्तों आप इसमें धनिया, नून, मिर्चा, गरम मसाला सब आप जब इसमें डाल देंगे तब दोस्तों बहुत मस्त सब्जी बनेगी। उसी तरह से दोस्तों जब भी आप यहाँ पे support, candlestick, resistance, chart pattern, indicator जब आप सबका एक साथ इस्तेमाल करके आप ट्रेड करते हैं तब दोस्तों आपका ट्रेड सही जाता है। ऐसे ही दोस्तों अगर आप सिर्फ कैंडल स्टिक के भरोसे रहेंगे कि हाँ मैं सिर्फ कैंडल स्टिक को सीख के प्रॉफिट बना लूँगा, तो दोस्तों आप नहीं बना पाओगे। आपको दोस्तों सारी चीज़ें सीखनी पड़ेगी। जब आप सारी चीज़ें सीख जाओगे तब दोस्तों आपका ट्रेड सही जाने लग जाएगा। बट दोस्तों यहाँ पे झूठ यही है कि दोस्तों यहाँ पे आपको सब लोग बोलते हैं कि मतलब कि कैंडल स्टिक सीख लो, सीख लो, मतलब कि इसी से प्रॉफिट बनेगा। दोस्तों ऐसा नहीं है, आपको सारी चीज़ें सीखनी पड़ेगी तभी आप टेक्निकल एनालिसिस कर पाओ। जैसे कि दोस्तों support, resistance, indicator, option chain, मतलब कि दोस्तों जितने भी सारे टूल्स हैं, जब आपको सारे टूल्स आ जाएंगे तब दोस्तों यहाँ पे आप प्रॉफिट आराम से बना पाओगे। तो यहाँ पे जो हमने अभी आपको दोस्तों एग्जाम्पल दिया है सब्जी वाला, दोस्तों आपको ये बातें ध्यान रखनी है। देखो यहाँ पे दोस्तों आप एक चीज़ से कभी भी प्रॉफिट नहीं बना पाओगे, क्योंकि दोस्तों ये stock market है। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे मतलब कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट काम नहीं करती है। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे कोई एट्टी परसेंट तो कोई यहाँ पे सेवेंटी परसेंट तो कोई यहाँ पे सिक्सटी परसेंट, कोई यहाँ पे फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी चीज़ यहाँ पे कोई भी टूल्स हंड्रेड परसेंट काम नहीं करता। तो यहाँ पे कैसे आप एक टूल से प्रॉफिट बना पाओगे, नहीं बना पाओगे। जब यहाँ पे आप सारी चीज़ों का इस्तेमाल करोगे तभी आप प्रॉफिट बना पाओगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों अगर आपको वीडियो ये अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना, ताकि दोस्तों मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊँ। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, ठीक है।